हाव रूफिक्स वान प्लस टू कॉंफरेंस कॉल इश्यूस प्राब्लिम नमस्कार दोस्तों सुवागर अब सभी का तिकिर आज यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने डिवाइस में कॉंफरेंस कॉल प कनेक्ट नियोप आ रहा है या फिर कॉंफरेंस कॉल के रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है तो आप इस वीडियो को आन तक देखे मैं आपको बताऊंगा सॉलूइशन जिसके मदद से आप अपने प्रॉब्लम को सॉल्फ कर सकते हैं वीडियो शुरू करने से से रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पे फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों अगर आपको कुछ भी कॉंफरेंस कोल के रिलेटेड प्रॉब्लम आते तो मैं है सेटिंग्स एक्षे से फॉलो करना होगा और सॉलुशन करना होगा पहले सॉलुशन करेंगे उसके बाद सेटिंग ठीक है तो यहाँ पर दोस्तों आए मैं आपको कुछ बेसिक सॉलुशन के साथ सेटिंग बता रेता हूं अगर कॉंफरेंस को काम नहीं करते सबसे पहले जाए सेटिंग स्क्रोल डाउन कीजिए उसके बाद सिस्टेम पर क्लिक कीजिए रिसेट ऑप्शन सेलेक करके रिसेट वाइफाई मोबाई एंड ब्लुटूट पर क्लिक करें अपना सीम सेलेक कीजिए रिसेट सेटिंग पर क्लिक करके मोबाईल पास्वोट भर दीजिए और यह करने के बाद आपको बेक करना है जैसी दोस्तों आप बेक करोगे आपको थोड़ा सा उपर में जाना है find out करना है apps and notifications तो उसमें जाएए उसमें जाने के बाद दोस्तों आपको see all apps पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पे search करना है phone service ठीक है तो search कर लिजिए अपना phone service को यहाँ पे आप देख सकते तो on स्टोरेच में जाएए clear storage में क्लिक करके okay कर देना okay करने के बाद आपको बेक करना है make sure सारे परमिशन इसका enabled रहे उसके बाद आपको बेक करना है device को restart करना है ठीक है और यह करने के बाद जाए वाइफाइन नेट्रोक्स सेटिंग सिम कार्ड एन नेट्रोक्स और उसके बाद सेलेक किजे preferred नेट्रोक टाइप को preferred नेट्रोक टाइप आपका सेट होना चाहिए 4G पे जैसी भी हो 4G नेट्रोक हमें चाहिए ठीक है without 4G नेट्रोक conference call पोसिबल नहीं है तो 4G नेट्रोक कनेक करे अपना SIM को open करे वॉल्ट इनेबल कर दीजिए क्योंकि वॉल्ट के बिना आप conference call नहीं कर पाऊगे तो वॉल्ट यूज कीजिए with 4G तो यह solution और सेटिंग अगर आप एक साथ फोलो करती हो तो आपका problem solve हो जाएगा conference call आप connect कर सकती है लेकिन उसके लिए उसके लिए आपके पास होना चाहिए दोस्तों यहाँ पर mobile विलेंस ठीक है जिससे आप कॉल कर सके और जिस भी नंबर पर आप कॉल करें वह नंबर जोए विलिट होना चाहिए बस ठीक है यहाँ पर कॉल वेरिंग बगरा का कुई भी इशु नहीं होना चाहिए अगर कॉल का प्रोब्लेम में तो इसके रिलेटेड मैंने किया है आज हम बत करें कॉल कॉन्फरेंस के बारे में ठीक है तो यहाँ पर मैंने आपको कुछ बेसिक सोलुशन के साथ सेटिंग बता दिया है अभी मान लिजे यह सोलुशन काम कर जाते तो आगे सोलुशन करने के कुई भी जरूरत नहीं है लेकिन अगर सोलुशन नहीं ह को पा रहे हैं तो आपको क्या करना है मोबाइल सौफ़ेर को रीबूट करना है ठीक है यानि की मोबाइल को सेफ मोड पर रीबूट करना है बस यहीं आपको बता रहो आपको क्या करना है और बटन पर प्रेस एंड होल करना है उसके बाद पावर ओफ के बटन पर दो सेटे सेमी है तो यह करने के बाद आपको क्या करना है चेक करके देखना है प्रॉब्लम सॉल्फ हुआ है या नहीं हुआ है अगर सॉल्फ हो जाता है प्रॉब्लम तो ठीक है अगर प्रॉब्लम सॉल्फ नहीं होते तो जाए सेटिंग स्क्रॉल डाउन कीजिए सिस्टेम पर जाए करने के साथिसाथ आपको बेक करना होगा प्लेश्टॉर में जाना होगा और यहाँ पे सर्च किजिएगा फॉन सर्वेस और आपका जो फॉन सर्वेस वह है Google LLC के तरव से तो जाके उसको आप आसानी से अपडेट कर सकते हैं यह करने के बाद यहां पर आपका अभी एप अपडेट हो चुका है Google Play Store से अपडेट कर दिया है और आपका सिस्टेम भी अपडेट हो चुका है अभी आप ट्राइ करके देखिए प्राभ्लेम सोल्फ हो चुका होगा ठीक है तो यह है दोस्तों कौनफरेंस कॉल के रिलेटेट सॉलिशेन तो अगर आपको कोई वह प्रावलेम आते तो आप इस सॉलिशन को फोलो गर सकते हैं लेकिन अगर phone काफी पुराना हो चुका है अगर आपको यह problem आ रहाए बहुत ज़्यादा पुराना होने के बाद तो आपको जाना है system ठीक है रिसेट option को सेलेक करें Factory reset कर दीजे अपने मोबाइल को फेक्टोरी रिसेट करने के बाद आपका कॉंफरेंस कॉल का इशू फीक्स्ट हो जाएगा ठीक है चाहे तो दोस्तों आप अपने नेटों ओपरेटर को कॉल करके उनका मदद भी ले सकते हैं यहाँ पर मैंने आपको लड़ी सॉलुइशन बता दिया है अगर कुछ भी करने क के बाद भी नहीं हो पा रहा है तो आप उनको भी जो है एडवाइस ले सकते ठीक है उनसे भी तो मिट करते दोस्तों आपको यह वीडियो पसंने होगा आज के लिए वस इतना ही टैंक्स पर वाचिंग